नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग INDIAN POLITY का क्लास डिस्कस कर रहे थे SSC JE और CHSL exams के लिए। तो देखिए, प्रीवियस क्लास में मैंने आपको इंडियन PRESIDENT के बारे में बताया था, उनका क्वालिफिकेशन क्या होती है और इसके साथ साथ में उनका इलेक्शन कैसे होता है, तो ये सारा चीज़ हमने देखा था। तो आज जो है हम लोग उसी को कंटिन्यू करेंगे, जिसमें कि हम लोग देखेंगे उनका जो पावर्स होते हैं या फंक्शंस जो होते हैं PRESIDENT के। तो ये भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और देखिए, इसके पहले जितने भी लेक्चर्स हमने कवर किए हुए हैं INDIAN POLITY में, तो इसका हमने अलग से प्लेलिस्ट क्रिएट कर दिया है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। और इसके साथ में जो भी सब्जेक्ट्स हमने ऑलरेडी पहले फिनिश कर लिए हैं, तो उसका भी हमने जो है प्लेलिस्ट अलग से क्रिएट कर दिया है। चार सब्जेक्ट हमने ऑलरेडी फिनिश कर दिए हैं आपका, जैसे कि CHEMISTRY का हो गया, BIOLOGY का, ECONOMICS का और GEOGRAPHY का। तो इसका हमने पूरा कंप्लीट बना दिया, तो इनका भी प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप लोग उनको भी साथ साथ देखते चलिए। और साथ में हमने जो है इनका क-, पूरा Pdf भी प्रोवाइड कर दिया है। जैसा कि कंटेंट आपका है यूट्यूब में जो पढ़ा रहे हैं आपको, उसी तरीके से सेम कंटेंट उसमें भी वही सेम आपका है। तो Pdf जो है आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका, तो वहाँ जाके आप लोग उसको बाय कर सकते हैं। आप लोग स्टडी करते रहिए। और अभी जैसे आपका चल रहा है INDIAN POLITY और साथ में Physics आपका, तो पैरेलली ये आपका चल ही रहा है। इसके साथ में और भी सब्जेक्ट जो होंगे तो वो आपका भी हम ख़त्म करा देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का क्लास। तो आज के वीडियो में हम लोग पावर एंड फंक्शंस देखेंगे PRESIDENT का। इसमें देखेंगे हम लोग कि PRESIDENT जो होते हैं तो इनके क्या-क्या फंक्शंस होते हैं और इनके पास वो कौन से पावर्स होते हैं। क्योंकि देखिए, जो PRESIDENT का पोस्ट होता है तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। किसी भी टाइम पे PRESIDENT का जो पोस्ट है वो वैकेंट नहीं रहना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था आपको कि मान लीजिए किसी कारणवश PRESIDENT का पोस्ट अगर वैकेंट रह जाता है तो उस टाइम पे वाइस PRESIDENT जो रहेंगे तो वो एक्ट करेंगे एज ए PRESIDENT। अगर मान लीजिए PRESIDENT और वाइस PRESIDENT दोनों अगर नहीं रहते हैं किसी तरह, किसी कारणवश उनका पोस्ट वैकेंट रहता है, तो उस समय जो है जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रहते हैं तो वो एक्ट कर सकते हैं PRESIDENT की तरह। तो किसी भी टाइम पे PRESIDENT का पोस्ट जो है वैकेंट नहीं रहना चाहिए, क्योंकि इनके पास इतना मतलब कि जो कार्य होते हैं करने के लिए कि इनके बिना जैसे कोई भी कंट्री का लॉ है तो या फिर कोई भी जैसे मान लीजिए पार्लियामेंट में कानून पास होती है तो वो जो है एक्ट नहीं बनेगी बिना इनके साइन किए हुए। तो इस कारण से जो PRESIDENT का पोस्ट आपका है तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इनका रहना जो है पोस्ट पे बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। तो इसमें हम लोग उनके जितने भी इंपॉर्टेंट पावर्स होते हैं, जैसे कि एग्जीक्यूटिव पावर हो गया, जुडिशियल पावर हो गया, फाइनेंशियल पावर हो गया, वीटो पावर हो गया, इसके अलावा पार्डनिंग पावर होते हैं, तो ये सारे चीज़ हम लोग एक एक करके यहाँ पे स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे एग्जीक्यूटिव पावर के बारे में। तो इसका हिंदी मतलब होता है कि कार्यकारी शक्तियाँ, कि जो भी कार्य जो होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, तो उनका जो मतलब किया जाएँगे तो वो PRESIDENT के नाम से ही की जाती है। तो एग्जीक्यूटिव पावर और फंक्शन जो रहते हैं इसका मतलब ये रहेगा आपका कि एग्जीक्यूटिव एक्शन जितने भी होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, तो वो जो है फॉर्मली उन्हीं के नाम से, PRESIDENT के नाम से की जाती है।
और इसके बाद जो है यहाँ पे जितने भी अपॉइंटमेंट की जाते हैं, जो भी एग्जीक्यूटिव पोस्ट होते हैं, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर का हो गया, अटॉर्नी जनरल का हो गया, कंप्यूटर ऑडिटर जनरल का हो गया, और साथ में और भी जो बहुत सारे ऐसे पोस्ट है, तो इन सभी का अपॉइंटमेंट PRESIDENT के द्वारा होती है। तो आर्टिकल 75 में ये मेंशन है कि जैसे प्राइम मिनिस्टर होते हैं कंट्री के, तो उनका भी अपॉइंटमेंट जो है तो PRESIDENT के द्वारा ही ये की जाती है। और इसके साथ साथ में आर्टिकल 77 में ये मेंशन किया गया है कि प्राइम मिनिस्टर के कॉन्सेंट से जितने भी अदर मिनिस्टर्स होते हैं, अदर मिनिस्टर मतलब कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर में जो कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं, जैसे कि आपका फाइनेंस मिनिस्टर हो गया, होम मिनिस्टर हो गए या फिर डिफेंस मिनिस्टर हो गए, तो इन सभी का अपॉइंटमेंट जो है तो ये PRESIDENT के द्वारा होती है। और वो जो है PRESIDENT का मतलब जो प्लेजर होता है तो वो उनको एंजॉय करेंगे, मतलब ऑफिस में वो तब तक होल्ड किए रहेंगे जब तक PRESIDENT का प्लेजर रहेगा। अब यहाँ पे देखिए PRESIDENT का प्लेजर ये भले ही है, लेकिन ये मेजोरिटी जब तक रहती है लोकसभा के अंदर में, जो भी मेजोरिटी पार्टी है तो तब तक वो बने रहते हैं, क्योंकि देखिए इसके बाद मेजोरिटी अगर लूज कर जाते हैं तो PRESIDENT ही है जो डिजॉल्व कर देते हैं लोकसभा को। तो ये PRESIDENT के ऊपर ही रहता है, जब तक वो डिजॉल्व नहीं करेंगे तब तक जो है वो नहीं, मतलब कोई भी जो प्राइम मिनिस्टर या फिर जो कोई भी अदर मिनिस्टर्स है तो उनकी जो मतलब कि जो ऑफिस है वो बचा हुआ रहती है। अब उसके बाद देखिए और भी बहुत सारे पोस्ट होते हैं, जैसे अटॉर्नी जनरल का हो गया, कंप्यूटर ऑडिटर जनरल का हो गया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का हो गया, या फिर जो इलेक्शन कमिश्नर और भी जो रहते हैं, और इसके साथ साथ में चेयर और चेयरमैन और जो मेंबर होते हैं यूपीएससी के, और इसके साथ साथ में जो गवर्नर्स होते हैं जितने भी स्टेट्स है, और इसके साथ में जो फाइनेंस कमीशन के जो मेंबर और चेयरमैन होते हैं, तो इन सभी का जो अपॉइंटमेंट होता है तो वो PRESIDENT के द्वारा होती है। और इसके साथ साथ में जो यूनियन टेरिटरी के जितने भी लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं या फिर जो एडमिनिस्ट्रेटर जो अपॉइंट होते हैं, तो सभी का जो अपॉइंटमेंट है तो ये PRESIDENT के द्वारा ही ये की जाती है। तो ये सारे इनके एग्जीक्यूटिव पावर के अंदर में ये आते हैं। और इसके साथ साथ में मान लीजिए कि अगर इनको जो है कोई इन्फॉर्मेशन अगर लेना होगा, जैसे एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड कोई भी, जैसे मान लीजिए कि यूनियन से रिलेटेड हो या फिर कोई भी लेजिस्लेशन से रिलेटेड हो, तो ये जो है ले सकते हैं एडवाइस ये सारे इन्फॉर्मेशंस को। और इसके साथ साथ में ये जो है कमीशन को भी अपॉइंट कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि लिविंग कंडीशंस क्या है, एस टी एस सी या फिर ओ बी सी जो भी, जो भी पर्सनस है बिलोंग करते हैं, तो उनका मान लीजिए कंडीशंस को अगर इन्वेस्टिगेट करना होगा तो इसके लिए जो है कमीशन को अपॉइंट करते हैं PRESIDENT। तो आप देखते हैं कि हर समय जो है किसी न किसी कमेटी का या फिर कमीशन का गठन किया जाता है ताकि उनका बारे में स्टडी किया जाए। तो इनका जो ऐसे अपॉइंटमेंट करने का काम होता है तो वो PRESIDENT के द्वारा ही की जाती है। और इसके साथ साथ में जैसे कि इनके पास ये भी पावर होती है कि ये जो है इंटर स्टेट काउंसिल जो होते हैं तो उनका ये अपॉइंट कर सकता है, जिसमें कि सेंटर और स्टेट के बीच में जो रिलेशंस होती है या फिर जो कोऑपरेशन कैसा होना चाहिए, तो इसके लिए जो है तो इन ये जो है इंटर स्टेट काउंसिल का ये गठन करते हैं और इसमें जो भी मेंबर होते हैं उनका अपॉइंटमेंट करते हैं। तो ये सारे एग्जीक्यूटिव पावर के अंदर में ये आ जाएँगे।
फिर नेक्स्ट देखिए लेजिस्लेटिव पावर है PRESIDENT के, तो इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं विधायी शक्तियाँ बोलते हैं हम लोग। तो देखिए जो PRESIDENT होते हैं तो ये जो है पार्लियामेंट के ये भी एक इंटीग्रल पार्ट होता है। तो पार्लियामेंट आपने पढ़ा होगा कि parliament consist of PRESIDENT, Rajya Sabha और लोकसभा। तो उसमें जो है PRESIDENT भी एक इंटीग्रल पार्ट होते हैं। तो इस तरीके से जो है इनके पास बहुत सारे लेजिस्लेटिव पावर होते हैं। जैसे पहला आपको हो गया यहाँ पे कि जो भी पार्लियामेंट है तो उसका जैसे मान लीजिए समन करना हो या फिर प्रोरोग करना हो तो ये PRESIDENT के द्वारा ही की जाती है। अब यहाँ पे देखिए टर्म आपका आ रहा है समन और प्रोरोग। समन का मतलब होता है कि beginning of the session of कोई भी, जैसे आपका चलता है सेशन, बजट सेशन हो गया, फिर मानसून सेशन हो गया, फिर विंटर सेशन हो गया, तो उसका अगर बिगिनिंग करना होता है तो PRESIDENT के द्वारा होती है। और अगर मान लीजिए उस सेशन को एंड करना है तो वो होता है उसका मतलब प्रोरोग। तो आपको सिंपल यहाँ पे समझना है यहाँ पे कि समन और प्रोरोग का मतलब है, समन का मतलब होता है कि बिगिनिंग ऑफ द सेशन और प्रोरोग का मतलब है कि ending of the session of the parliament. तो ये जो होता है तो ये PRESIDENT के द्वारा की जाती है। और साथ में मान लीजिए कि लोकसभा को डिजॉल्व करनी रहती है। डिजॉल्व करने का मतलब है कि जैसे मान लीजिए कि वो भंग करना होता है, पाँच साल के बाद जैसे इलेक्शन होती है या फिर मेजोरिटी लूज कर जाती है कोई भी पार्टी, तो उस समय जो है PRESIDENT के पास ये पावर होती है कि वो उसको डिजॉल्व कर सकती है। तो लोकसभा ही केवल डिजॉल्व होता है, राज्यसभा कभी भी डिजॉल्व नहीं होता है, क्योंकि देखिए वो क्या है, परमानेंट हाउस है, और लोकसभा जो है तो ये परमानेंट हाउस ये नहीं है। इसमें पाँच साल के बाद एक जनरल इलेक्शंस होते हैं, तो उसके पहले जो है तो इसको डिजॉल्व करना पड़ता है। तो ये PRESIDENT के पास पावर होती है डिजॉल्यूशन करने के लिए। तो ये आर्टिकल नंबर 85 में ये मेंशन किया गया हुआ है। और इसके साथ साथ में ये जो है मान लीजिए कभी अगर ज़रूरत पड़ती है ज्वाइंट सिटिंग का, तो उसके लिए भी PRESIDENT समन कर सकते हैं। तो ज्वाइंट सिटिंग में आप जानते हैं कि इसमें जैसे मान लीजिए कि एक साथ दोनों हाउस को चलानी होती है पार्लियामेंट के, और जिसमें कि स्पीकर जो होते हैं तो ये इसके प्रेसाइड करते हैं उस समय। तो ये लोकसभा के अंदर मान लीजिए अगर रहता है स्पीकर, तो वहाँ पे उसके प्रेसाइड कौन करेंगे, वहाँ पे स्पीकर करते हैं। तो ये आर्टिकल नंबर 108 में आपका ये मेंशन किया गया हुआ है। तो ज्वाइंट सिटिंग बुलाने का काम होता है, मतलब कि जो बिगिनिंग करने का काम जो रहेगा तो PRESIDENT के द्वारा होगा, लेकिन जो ये प्रेसाइड होगा तो ये स्पीकर के द्वारा होती है लोकसभा के। तो ये चीज़ भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया हुआ है, तो ये आप लोग याद रखना। और इसके अलावे जो पार्लियामेंट जो चलती है, जब सेशन स्टार्ट होता है तो आप देखते होंगे कि उनको जो एड्रेस करना होता है तो सबसे पहले PRESIDENT करते हैं वहाँ पे जाके। तो फर्स्ट सेशन अगर मान लीजिए जनरल इलेक्शन के बाद कोई भी फर्स्ट सेशन होता है तो सबसे पहले PRESIDENT का वहाँ पे एड्रेस होती है, मतलब कि वो वहाँ पे जाके अपना वक्तव्य देते हैं, अपना भाषण देते हैं वहाँ पे वो। और इसके साथ साथ में हर एक ईयर का, जैसे मान लीजिए कि एक ईयर पास हो गया, जब फिर नेक्स्ट ईयर आएगा तो उस समय फर्स्ट ईयर के जब फर्स्ट सेशन होता है तो उस समय भी जो है ये एड्रेस करते हैं अपना, मतलब कि जो लोकसभा के अंदर में जाके या फिर जो पार्लियामेंट है उसके अंदर में जाके। तो इनका फर्स्ट सेशन के अंदर में और साथ साथ में जनरल इलेक्शन के बाद, जनरल इलेक्शन जब हो जाती है उसके बाद जो है तो फर्स्ट सेशन जब भी होगा तो ये एड्रेस करते हैं पार्लियामेंट के अंदर में जाके। फिर इसके साथ साथ में ये मैसेज भी सेंड कर सकते हैं पार्लियामेंट को। और मान लीजिए कि कोई अगर बिल जैसे कि पेंडिंग है पार्लियामेंट के अंदर में तो उसको उस तरह से मैसेज भी सेंड कर सकते हैं कि आप लोग इस बिल को पास कराइए। तो ये इनके पास ये सारे पावर्स होते हैं, लेजिस्लेटिव पावर के अंदर में ये सारे आते हैं ये।
और इसके साथ साथ में जैसे राज्यसभा के अंदर में बारह जो है मेंबर्स जो होते हैं उनका नॉमिनेशन किया जाता है, नॉमिनेट किया जाता है, तो ये भी PRESIDENT के द्वारा की जाती है राज्यसभा में। तो इसमें देखिए जो पर्सन्स होते हैं जो, जो नॉमिनेट किए जाते हैं तो ये ऐसे पर्सन्स होते हैं कि जिनके पास स्पेशल नॉलेज होते हैं, जैसे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस का लिटरेचर में, साइंस में, आर्ट्स में या फिर सोशल सर्विस में होना चाहिए, जो कि आर्टिकल नंबर 81 में ये मेंशन किया गया हुआ है। अब इसके पास देखिए और भी इनके पास भी शक्तियाँ होती है, जैसे कि मान लीजिए कोई बिल है तो अगर ये PRESIDENT के द्वारा जो है ये भेजा जा चुका है, मतलब कि PRESIDENT जो है इसको अपने पास रखे रख सकते हैं। अगर ये पार्लियामेंट के द्वारा ये पास हो भी गया है तब भी जो है उसको वो अपने पास विथहोल्ड करके रख सकते हैं, या फिर उसमें जो है अपना एसेंट दे सकते हैं, या फिर जो है उसको रिटर्न भी कर सकते हैं बिल को फिर रिकंसिडरेशन करने के लिए। तो इनके पास ये सारे शक्तियाँ होती है कि कोई भी बिल अगर मान लीजिए पार्लियामेंट के द्वारा जो है पास, पास कर दी गई है पहली बार, अब उसके बाद मान लीजिए कि PRESIDENT जो है तो उनके पास ये रहता है कि वो उसको साइन करे या साइन ना करे, या फिर उसको फिर से रिकंसिडरेशन करके रिकंसिडरेशन करने के लिए रिटर्न कर दे पार्लियामेंट को, तो ये एक बार ऐसा कर सकता है। लेकिन अगर मान लीजिए कि पार्लियामेंट अगर उसको फिर से जो है पास कर दे, फिर से मतलब कि वापस कर दे पास करते हुए, कोई उसमें बिना कोई चेंजेस किए हुए या फिर कोई चेंजेस करते हुए भी, तब इसके पास PRESIDENT के पास मतलब कि बाइंडिंग हो जाता है कि उनको साइन करना ही होगा, उनको असेंट देना ही रहता है बिल को। तो ये एक बार केवल कर सकते हैं, यहाँ पे एक बार वो जो रिटर्न कर सकता है, कोई भी मान लीजिए बिल है अगर पार्लियामेंट से पास हो गई है तो वो रिटर्न कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद फिर दोबारा पास अगर होता है पार्लियामेंट के द्वारा तो उसको फिर रिटर्न नहीं कर सकते हैं। तो ये जो है आपका कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल और मनी बिल, इनको छोड़ के बाकी ये किसी भी बिल को ये कर सकते हैं, बस दो ही बिल को ये रिटर्न नहीं कर सकते हैं। एक आपका हो गया, एक आपका हो गया मनी बिल और दूसरा हो गया कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल। तो ये आप लोग याद रखना। तो देखिए जिस तरह से पार्लियामेंट के अंदर में जो बिल पास किए जाते हैं वहाँ पे, तो उसी तरीके से जैसे PRESIDENT उसको विथहोल्ड करके रख सकते हैं या फिर उसको रिकंसिडरेशन के लिए भेज सकते हैं फिर से पार्लियामेंट के अंदर में, तो उसी तरीके से जो स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा मान लीजिए कोई बिल पास किया जाता है यहाँ पे भी, तो वो अगर जैसे गवर्नर के द्वारा रिजर्व कर लिया गया हो कंसिडरेशन के लिए PRESIDENT का, तो यहाँ पे PRESIDENT के पास भी उनके पास जैसे ये रहता है कि वो उसको एसेंट दे सकते हैं या फिर उसको विथहोल्ड कर सकते हैं, या फिर जो है वो गवर्नर को ये डायरेक्ट कर सकते हैं कि ये जो है बिल को रिटर्न कर देने के लिए और रिकंसिडरेशन के लिए स्टेट लेजिस्लेचर के पास। तो जिस तरीके से सेंटर में मतलब जो पार्लियामेंट है, इंडियन पार्लियामेंट के अंदर में जिस तरीके से इनके पास ये पावर होती है कि वो जो है बिल को फिर से रिकंसिडरेशन के लिए भेज सकते हैं, तो उसी तरीके से स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा भी मान लीजिए कोई बिल है अगर वो जो है अगर कंसिडरेशन के लिए आया हुआ है तो ये फिर से उसको भेज सकते हैं। तो सेम चीज़ आपका अप्लाई होता है यहाँ पे। लेकिन मनी बिल का कॉन्सेप्ट इसमें भी नहीं आता है आपका। जैसे मनी बिल और कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल जो रहता है आपका यूनियन गवर्नमेंट के अंदर में, तो उसको वो जो है रिकंसिडरेशन के लिए नहीं भेज सकते हैं फिर से। तो उसी तरीके से स्टेट लेजिस्लेचर का भी जो है तो मनी बिल को रिटर्न नहीं कर सकते हैं रिकंसिडरेशन के लिए। तो ये दोनों चीज़ आपको याद रखना है यहाँ पे। तो स्टेट लेजिस्लेचर के लिए भी सेम यहीं पे अप्लाई होता है। और इसके साथ साथ में यहाँ पे जो आर्टिकल वन टू थ्री में आपका दिया हुआ है कि वन ट्वेंटी थ्री में ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर रहती है इसके पास। तो ऑर्डिनेंस मतलब कहने का ये होता है यहाँ पे कि पार्लियामेंट के अंदर मान लीजिए कोई सेशन में नहीं है, पार्लियामेंट का सेशन देखिए होता है आपका यहाँ पे तीन सेशन आपके चलते हैं। एक आपका होता है बजट सेशन स्टार्टिंग में, उसके बाद मानसून सेशन और एक होता है आपका विंटर सेशन। तो तीन सेशन होते हैं पार्लियामेंट के अंदर में। तो मान लीजिए कि अगर पार्लियामेंट उस समय फंक्शन नहीं कर रही है, यानी कि उस समय रेस रेस पीरियड में है, उस समय सेशन में नहीं चल रही है, तो अगर मान लीजिए कोई एक ऐसा कानून हो जो कि पास करना ज़रूरी है, इम्प्लीमेंट करना ज़रूरी है कंट्री के लिए, देख सिचुएशन कुछ ऐसा प्रिवेल हो कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उस समय जो है PRESIDENT के पास ये पावर होती है ऑर्डिनेंस लाने का। ऑर्डिनेंस मतलब होता है कि एक टेम्प्रेरी एक लॉ होता है जो कि PRESIDENT के द्वारा ये ला सकते हैं ऑर्डिनेंस पास, ऑर्डिनेंस लाते हुए। तो इसमें जो है ये सिक्स मंथ तक के लिए वैलिड रहता है। या तो फिर अगर जब भी पार्लियामेंट मतलब कि जब अगर फिर से सेशन स्टार्ट होगा तो विद इन सिक्स वीक्स के अंदर में जो ऑर्डिनेंस PRESIDENT ने पास किया हुआ है तो उसको जो है पास करना होगा पार्लियामेंट के द्वारा। अगर वो सिक्स वीक्स के अंदर में अगर नहीं हो पाता है तो वो इनवैलिड हो जाएगा, यानी कि यानी कि पार्लियामेंट को जो है किसी भी तरह से उसको पास करे या ना करे वो उन लोगों के हाथ में है, वो सिक्स वीक्स तक ही वैलिड रहेगा। और बीच में अगर मान लीजिए ऑर्डिनेंस PRESIDENT ने पास किया हुआ है कोई भी, तो उनके पास पूरा ये रहता है, पावर रहता है कि उसको बीच में भी वो कैंसिल भी कर सकते हैं। तो ये होता है आपका ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर। तो ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर जो है तो ये आपका वन टू थ्री में आपका दिया है, यानी कि वन ट्वेंटी थ्री आर्टिकल में ये दिया हुआ है। तो ये कब कब ये होता है प्रोमोगेट कर सकते हैं PRESIDENT कि जब पार्लियामेंट जो है तो वो सेशन में नहीं है, कोई भी सेशन में नहीं है, मान लीजिए मानसून सेशन जैसे एंड हो चुका हो या फिर विंटर सेशन एंड हो चुका है या फिर बजट सेशन एंड हो चुका है, तो उसके बीच का जो पीरियड होता है उसको बोलते हैं हम लोग कि पार्लियामेंट जो है फंक्शन में नहीं है, उसको हम लोग रेसेस पीरियड बोलते हैं, हम लोग रेसेस पीरियड बोलते हैं हम लोग। तो ये फैक्ट आप लोग याद रखना ऑर्डिनेंस का। तो I hope कि आप ऑर्डिनेंस का भी मतलब जो है आपको समझ में आ गया होगा ये। अब जैसे इसका एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, जैसे ट्रिपल तलाक, जो ट्रिपल तलाक के लिए जो कानून लाने की बात की गई थी, तो पार्लियामेंट में जो किसी कारणवश पहले देखिए पहले बार जब पास नहीं हो पाया था, तो फिर PRESIDENT ने जब सेशन नहीं था, पार्लियामेंट का नहीं चला था, तो इन्होंने ऑर्डिनेंस पास करते हुए इस कानून को एक्ट के रूप में बना दिया था। कानून मतलब पास कर दी गई थी PRESIDENT के द्वारा ऑर्डिनेंस, ऑर्डिनेंस के लिए, ऑर्डिनेंस लाने के बाद। बट जब पार्लियामेंट का सेशन जब स्टार्ट हुआ तो विद इन सिक्स वीक्स के अंदर में ही ये फिर से इसको पास करना पड़ा था। तो ये चीज़ आपने नोटिस किया होगा वहाँ पे, तो ऑर्डिनेंस के द्वारा ये कानून जो है एक्ट मतलब लाई गई थी। फिर उसके बाद देखिए जो ऑर्डिनेंस आपका जो इशू होता है अंडर आर्टिकल 123 के अंदर में, तो ये जो है पार्लियामेंट का अप्रूवल ये हो जाना चाहिए बोथ हाउस से भी within six weeks of reassembly of the parliament के अंदर में, अदरवाइज जो है फिर वो वैलिड नहीं रहेगा। तो ये चीज़ आप लोग याद रखना। और इसके साथ में देखिए ओथ ऑफ रेजिग्नेशन का भी जो कॉन्सेप्ट आपका दिया हुआ है कि जैसे ओथ जो दिया जाता है PRESIDENT का, तो वो जो है ओथ कौन कराते हैं इनका, तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कराते हैं। और रेजिग्नेशन अब मान लीजिए अगर PRESIDENT को देना रहता है तो ये वाइस PRESIDENT को ये सबमिट कर सकते हैं अपना रेजिग्नेशन लेटर। और वहीं पे देखिए और भी आप लोग देख लीजिए यहाँ पे जैसे वाइस PRESIDENT का है तो वाइस PRESIDENT का ओथ कौन कराएगा, तो वो PRESIDENT होते हैं।
और रेजिग्नेशन देना होगा वाइस PRESIDENT को तो ये PRESIDENT को अपना रेजिग्नेशन लेटर सबमिट कर सकते हैं। उसी तरीके से गवर्नर का भी देख लीजिए, गवर्नर का गवर्नर का जो ओथ और ओथ जो कराते हैं तो वो चीफ जस्टिस होते हैं हाई कोर्ट के, जो भी कंसर्न उस स्टेट के हाई कोर्ट के जो मतलब चीफ जस्टिस होते हैं तो वो ओथ इनका कराते हैं। और, और रेजिग्नेशन देना होता है तो ये PRESIDENT को सबमिट करते हैं जितने भी गवर्नर्स होते हैं। उसी तरीके से जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं तो इनका जो ओथ जो होता है तो ये PRESIDENT के द्वारा की जाती है और रेजिग्नेशन लेटर जो होती है PRESIDENT को सौंप सकते हैं। उसी तरीके से देखिए जो चेयरमैन होते हैं लोकसभा के, लोकसभा के जो चेयरमैन होते हैं तो इनका देखिए कोई भी प्रोसीजर नहीं दिया गया हुआ कि ये जो है ओथ किस मतलब किसके नाम पे ये स्वेयर इन कर सकते हैं। और रेजिग्नेशन जो देना रहता है, मान लीजिए जो चेयरमैन है लोकसभा के तो वो डिप्टी स्पीकर को वो दे सकते हैं। तो ये प्रावधान दिए गए हैं आपके ओथ और रेजिग्नेशन के सभी जितने भी इंपॉर्टेंट पोस्ट हैं यहाँ पे, तो ये आप लोग याद रखना, इनसे भी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। फिर नेक्स्ट देखिए फाइनेंशियल पावर है, तो इसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग वित्तीय शक्तियाँ। तो कौन-कौन से वो फाइनेंशियल पावर है PRESIDENT के PRESIDENT के पास होती है, तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं। तो पहला देखिए आपका है कि मनी बिल। तो मनी बिल जो है तो जब भी इनका इंट्रोडक्शन करना होता है पार्लियामेंट के अंदर में, तो ये जो है बिना PRESIDENT के प्रियोर परमिशंस के, बिना उनके रिकमेंडेशंस के, तो ये जो है मनी बिल इंट्रोड्यूस नहीं किया जा सकता है। तो ये इनके पास ये फाइनेंशियल पावर होती है। तो मनी बिल जब भी अगर इंट्रोडक-, इंट्रोड्यूस करना होगा पार्लियामेंट के अंदर में, तो उसके लिए PRESIDENT का जो प्रियोर रिकमेंडेशन है ये कंपलसरी होता है। तो ये चीज़ इनके पास होता है फाइनेंशियल पावर का। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है आपका बार बार एग्जाम में कि मनी बिल जो है ये इंट्रोड्यूस कैसे किया जाता है, तो ये जो है उसके लिए सबसे पहले PRESIDENT का प्रियोर रिकमेंडेशन होना जरूरी होता है। फिर इसके साथ साथ में देखिए जैसे कंटीजेंसी एक फंड क्रिएट किया गया हुआ है, तो उसमें से मान लीजिए कोई भी अगर एडवांसेस अगर करना होगा या फिर कुछ ऐसे अनफोर्सिन एक्सपेंडिचर करने होंगे, ऐसा कंडीशन सिचुएशंस आया होगा जहाँ पे कि मतलब पैसे की ज़रूरत है, तो उस समय जो है तो एडवांसेस करने का तो ये जो पावर होता है तो ये PRESIDENT के हाथ में होती है। अब यहाँ पे देखिए जो कंटीजेंसी फंड आपका जो बनाया गया है तो ये इस तरह के फंड होते हैं इसके अंदर में कि मान लीजिए कंट्री के अंदर में कभी ऐसा सिचुएशन आया था जैसे ड्रॉट का हो गया, सूखा मतलब कि जो बाढ़ का समस्या हो गया, या फिर कहीं पे ड्रॉट की समस्या आ गई, या फिर नेचुरल कैलेमिटीज़ कहीं पे आ गए, तो उस समय जो है कंटीजेंसी फंड के अंदर में यहाँ पे एक प्रोविजन से मतलब रहता है, इसके अंदर में एक अलग से ये रहता फंड रहता है कि जहाँ से एट अ टाइम अगर लीजिए उस समय पैसे की ज़रूरत पड़ जाए सरकार को, गवर्नमेंट को, वहाँ पे मीट की रिक्वायरमेंट करने के लिए, लोगों का मदद करने के लिए, तो ये जो है कंटीजेंसी फंड क्रिएट किए गए इसी कारण से कि उस समय वित्तीय सहायता जो है लोगों को की जा सके, या फिर और भी जो भी चीज़ को स्थिति को सुधारने के लिए पैसे की ज़रूरत पड़े तो अचानक से, तो ये यहाँ से की जा सकती है। अब एट ए टाइम मान लीजिए कि अगर ये कंटीजेंसी फंड अगर नहीं रहता है तो वहाँ पे अगर मान लीजिए कि अगर और भी कहीं से सोर्स से पैसे का इंतजाम अगर नहीं हो पाता होगा तो ये इसी के द्वारा की जा सकती है। तो इसीलिए कंटीजेंसी फंड बनाया गया हुआ है। तो I hope कि अब ये चीज़ आप लोग अब समझ गए होंगे। तो इनसे जो भी निकालने का यानी कि निकासी करने का जो पैसे के जितने भी एडवांस करने के जो होते हैं तो ये PRESIDENT के पास होती है कंटीजेंसी फंड से।
फिर इसके साथ में देखिए जो आर्टिकल 280 में ये मेंशन किया गया है यहाँ पे कि फाइनेंस कमीशन का अपॉइंटमेंट करना या कंस्टिट्यूट करना, तो फाइनेंस कमीशन भी देखिए हर पाँच साल के बाद जो है कंस्टिट्यूट की जाती है और इसमें जो है रिकमेंडेशन दिया जाता है कि किस तरीके से जो है रेवेन्यू का डिस्ट्रीब्यूशन किया जाना होता है सेंटर और स्टेट के बीच में। अब देखिए क्या होता है कि जो स्टेट होते हैं और जो सेंटर होता है तो दोनों का जो रेवेन्यू कलेक्शन की बात आती है, जो टैक्स वो कलेक्ट करते हैं, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास वो ज़्यादा एरिया रहता है, मतलब कि ज़्यादा रेवेन्यू रहते हैं उनके पास, और स्टेट गवर्नमेंट के पास क्योंकि वो स्मॉल एरिया तक वो रहते हैं, कंसिडर मतलब रहते हैं, तो उनके पास उतना रेवेन्यू कलेक्शन नहीं हो पाती है। तो अगर मान लीजिए किसी भी कारणवश उनको अगर ज़रूरत पड़ती है रेवेन्यू की, तो वो जो है सेंट्रल गवर्नमेंट से वो मदद लेते हैं। तो इसी के लिए फाइनेंस कमीशन का हर साल जो है हर पाँच वर्ष के बाद गठन की जाती है और इसमें ये चीज़ डिस्कस की जाती है कि कितना पैसा कौन सा स्टेट को देना चाहिए या फिर और क्या होना चाहिए, वो डिसाइड किया जाता है कि वहाँ पे कितनी रिक्वायरमेंट है। तो इसके लिए फाइनेंस कमीशन का गठन किया जाता है हर पाँच वर्ष के बाद। तो इसमें जितने भी चेयरमैन या मेंबर जो भी होंगे तो वो PRESIDENT के द्वारा किए जाते हैं और उनका कॉन्स्टिट्यूशन मतलब कॉन्स्टिट्यूट जो किया जाता है तो वो फाइनेंस कमीशन का, तो ये सारे PRESIDENT के ऑर्डर से ही की जाती है। तो ये आपके आ जाएंगे सारे के सारे फाइनेंशियल पावर के अंदर में। फिर अगला देखिए जुडिशियल पावर है। तो जुडिशियल पावर इसका हिंदी मतलब होता है कि न्यायिक शक्तियाँ। तो PRESIDENT के पास वो कौन-कौन से जुडिशियल पावर और फंक्शंस होते हैं, तो ये चीज़ हम लोग यहाँ पे देखते हैं। अब जैसे देखिए जो चीफ जस्टिस होते हैं, ये चीफ जस्टिस और साथ-साथ में जितने भी जज होते हैं सुप्रीम कोर्ट के या फिर जो हाई कोर्ट के, तो इन सभी का जो अपॉइंटमेंट होता है तो वो PRESIDENT के द्वारा की जाती है। और इसके साथ साथ में मान लीजिए कि कोई अगर PRESIDENT को अगर कोई एडवाइस लेना हो सुप्रीम कोर्ट से, कोई भी क्वेश्चन ऑफ लॉ में, मतलब कोई लॉ ऐसा हो या फिर कोई फैक्ट ऐसा हो जिसके बारे में PRESIDENT को मतलब कि कोई ज़्यादा और ज़्यादा नॉलेज चाहिए उसके बारे में, तो इसके लिए वो एडवाइस ले सकते हैं सुप्रीम कोर्ट से। और यहाँ पे मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट जैसे कोई भी और कोई भी लॉ के बारे में उन्होंने जो भी जानकारी ये दिया या फिर जो PRESIDENT ने एडवाइस लिया वहाँ पे, तो ये एडवाइस PRESIDENT के ऊपर में बाउंडेशन नहीं रहेगा कि वो माने ही माने, वो बस एडवाइस ले सकते हैं। और ये अगर कोई सुप्रीम कोर्ट ने रिकमेंडेशन कुछ भी किया PRESIDENT को, तो उसके लिए PRESIDENT के हाथ में ये बाउंडेशन नहीं रहेगा उनको माने ही, ये PRESIDENT के ऊपर में सारा का सारा रहेगा, उसको माने या ना माने। तो इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट का जो, जो भी मतलब कि निर्णय रहेगा तो वो बाइंडिंग नहीं रहेगा PRESIDENT के हाथ में। तो ये चीज़ देखिए, एक केस आया था बोरीवरी केस का, तो जिसमें कि ये मतलब कि एक लैंड देना था पाकिस्तान को, जब पहले बांग्लादेश जैसे आज आप जानते हैं हम लोग, तो वो जैसे कि देना था, तो उसके लिए कि जैसे वो दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं, तो ये गवर्नमेंट ने क्वेश्चन किया था PRESIDENT से, तो ये PRESIDENT ने एडवाइस लिया था सुप्रीम कोर्ट से। तो सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया था यहाँ पे कि, कि कोई अब जैसे कोई भी देश है तो वो अपना लैंड दे सकता है किसी दूसरे कंट्री को, लेकिन उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करना होगा। तो ये PRESIDENT ने यहाँ पे जो है अपना जुडिशियल पावर का यूज़ किया था, यानी कि इन्होंने जो है सुप्रीम कोर्ट से एडवाइस लिया था।
किसी भी लॉ या एक्ट फैक्ट के बारे में। तो यहाँ पे अब जो निर्णय उन्होंने दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि आपको कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करना होगा या फिर जो भी करना होगा, तो ये PRESIDENT के ऊपर में है कि वो उसको करे या ना करे। हालांकि अब मान लीजिए कोई भी अगर सुप्रीम कोर्ट है, जजमेंट उन्होंने दिया या फिर जो निर्णय जो भी दिया उन्होंने, तो उसको तो जैसे अब अपना देखते हुए, अपना जैसे कि वो रिक्रिएशन करते हुए वो तो करेंगे ही करेंगे, पार्लियामेंट हो या फिर PRESIDENT हो, कोई भी हो। तो ये चीज़ आपका आ जाएगा जुडिशियल पावर के अंदर में। और इसके साथ साथ में PRESIDENT के पास भी देखिए ये सारे अथॉरिटी होते हैं, जैसे कि पार्डन करने के लिए, और जैसे किसी को डेथ सेंटेंस मिलती है तो उस केस में जो है तो पार्डनिंग पावर भी होते हैं PRESIDENT के, आप PRESIDENT के हाथ में होती है। लेकिन इसके लिए देखिए जो एडवाइस दिया जाता है तो वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के द्वारा की जाती है कि वो जो है डेथ सेंटेंस को पार्डन करे या ना करे। तो ये सारे आपके जो इंपॉर्टेंट जितने भी पावर्स आपके हैं तो ये हमने यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है, और भी हैं तो उसको हम लोग और जो है उसको डिस्कस कर। अब यहाँ पे देखिए हम लोग कुछ क्वेश्चंस करते हैं, जो भी चीज़ अभी तक आपने स्टडी किया हुआ है। तो पहला क्वेश्चन देखिए कि the PRESIDENT of India can dissolve the Lok Sabha before the completion of the term. अब लोकसभा का जैसे टर्म होता है फाइव इयर्स का, लेकिन उस टर्म को कंप्लीट हुए बिना पहले ही अगर उसको डिजॉल्व करना होगा लोकसभा का, तो PRESIDENT जो है तो उसको डिजॉल्व कब कर सकते हैं। तो इसमें देखिए ऑप्शन आपका दिया हुआ है कि on the advice of the chief justice, on the advice of the PRESIDENT, on the advice of the speaker of the Lok Sabha, on the advice of the prime minister. तो देखिए जब प्राइम मिनिस्टर जब भी उनको जब ये एडवाइस करेंगे कि मेरे पास मेजोरिटी नहीं है, जो इतना मेजोरिटी होना चाहिए सरकार चलाने के लिए, तो वो अगर नहीं रहेगा तो PRESIDENT को वो कह देंगे कि जो आप जो है लोकसभा को डिजॉल्व कर दीजिए, क्योंकि उनके पास मेजोरिटी नहीं है। तो ये जो है एडवाइस प्राइम मिनिस्टर देते हैं PRESIDENT को डिजोल्यूशन करने के लिए। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन डी आपका हो जाएगा, क्योंकि देखिए प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं तो यही मेन होते हैं जो मतलब जितने भी कार्यकारी एक्शंस होते हैं तो वो उनको, अ, जैसे ऑर्डर देने के लिए या फिर जो PRESIDENT के द्वारा जितने भी अपॉइंटमेंट की जाती है तो उनका जैसे कैबिनेट की हम बात करते हैं यहाँ पे, तो वो सारे रिकमेंडेशन जो होते हैं तो वो प्राइम मिनिस्टर के ही होती है। वही कहते हैं कि आप सच एंड सच पर्सन को फाइनेंस मिनिस्टर बनाइए या फिर डिफेंस मिनिस्टर बनाइए। तो ये सारा जो है रिकमेंडेशन होता है तो ये प्राइम मिनिस्टर को होती है यहाँ पे। उनका बस काम होता है PRESIDENT का अपॉइंटमेंट करना। और लोकसभा को डिजॉल्व करने का काम जैसे ये पावर जो होती है भले ही PRESIDENT के पास, लेकिन ये एडवाइस प्राइम मिनिस्टर ही देंगे, क्योंकि वही जानेंगे कि मेरे, मेरे पास मेजोरिटी नहीं है, अब हम पावर में नहीं रह सकते हैं, तो वो एडवाइस PRESIDENT को देंगे और PRESIDENT फिर उस लोकसभा को डिजॉल्व कर देगी। अब यहाँ पे इसलिए होती है क्योंकि देखिए अगर मान लीजिए किसी पार्टी के पास मेजोरिटी नहीं रहेगा तो जो अपोजिशन पार्टी होगा तो वो तो कहेंगे ही कि आप रिजॉल्व कर, मतलब कि आप जो है रिजाइन कर दो पोस्ट को, आपके पास मेजोरिटी नहीं है। तो उनको मजबूरन वश है कि वो लोग मतलब PRESIDENT को कहना ही पड़ेगा कि मेरे पास मेजोरिटी नहीं है, आप लोकसभा को डिजॉल्व कर दीजिए। तो उसके बाद फिर से या तो फ्रेश इलेक्शन होगा या तो फिर कोई और जो अदर पार्टी मेंबर जो भी होंगे तो उनके पास अगर मेजोरिटी वो अगर साबित करते हैं किसी तरीके से जोड़ तोड़ करके, तो उनमें से ही फिर किसी एक को जो है प्राइम मिनिस्टर बनाया जाएगा। तो ये सारे प्रोविजंस है, ये चीज़ आपने नोटिस भी किया होगा।
फिर अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपका दिया हुआ है कि if the Anglo Indian community does not get adequate representation in the Lok Sabha, two members of the community can be nominated by. अब देखिए जैसे लोकसभा के अंदर में दो एंग्लो इंडियंस जो कम्युनिटी के मेंबर होते हैं तो उनको भी नॉमिनेशन किया जाता है, तो इनका जो है किसके द्वारा की जाती है नॉमिनेशन, नॉमिनेशन जो है किसके द्वारा की जाती है, तो इनको देखिए PRESIDENT के द्वारा की जाती है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी आपका हो जाएगा। फिर अगला देखिए कि presidential ordinance can remain in force for, तो प्रेसिडेंशियल जो ऑर्डिनेंस जो होता है तो ये कितने समय तक ये फोर्स में रह सकता है, तो इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि जो प्रेसिडेंशियल जो ऑर्डिनेंस जो होता है ये, तो ये जो है कब लाई जाती है कि जब मान लीजिए कोई भी दो हाउस है, जैसे पार्लियामेंट के अंदर में एक अपर हाउस है और एक आपका लोअर हाउस है, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा है, तो मान लीजिए कोई एक हाउस अब फंक्शन में नहीं है उस समय, क्योंकि जानते हैं राज्यसभा ये परमानेंट हाउस होता है, ये कभी भी ये डिजोल्व नहीं होता है यहाँ पे, लेकिन लोकसभा जो उस समय सेशन नहीं चल रहा होगा वहाँ पे, तो उस समय जो PRESIDENT ऑर्डिनेंस ला सकते हैं यहाँ पे। और इसकी जो मैक्सिमम वैलिडिटी होती है और किसी भी ऑर्डिनेंस का अगर PRESIDENT वो लाते हैं तो वो सिक्स मंथ्स की होती है, और उसके बाद जब पार्लियामेंट का सेशन स्टार्ट हो गया है तो मेन जो भी लोकसभा का सेशन मान लीजिए स्टार्ट हुआ है तो वो सिक्स वीक्स तक वो वैलिड रहेगा। उसके बाद जो उसे किसी भी तरह से पास करनी होती है, अगर वो पास होता है तो वो वैलिड रहेगा, अगर नहीं पास होता है तो वो इनवैलिड हो जाएगा जो भी ऑर्डिनेंस PRESIDENT ने लाया हुआ है। और बीच में कभी भी PRESIDENT जो है उसको मतलब कि, अ, नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर सकते हैं। तो ये पूरे तरीके से PRESIDENT के पास ये पावर होती है। और PRESIDENT जैसे ऑर्डिनेंस जो लाते हैं यहाँ पे तो ये सिक्स वीक्स तक मतलब ये वैलिड रहेगा जब पार्लियामेंट जब दोनों सेशन में रहेंगे तो। अब यहाँ पे देखिए जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो बिल रहता है तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट अगर मान लीजिए कोई करना रहेगा तो ये ऑर्डिनेंस रोड के थ्रू ये नहीं ला जा सकती। ये तभी होगा जब बोथ पार्लियामेंट अगर जब सेशन में रहेगी वो पास करते हैं तभी ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है किया जा सकता है, ये, ये ऑर्डिनेंस के थ्रू नहीं किया जा सकता है। तो ये भी आप लोग याद रखना। तो इसमें आपसे पूछा गया था कि ये कितने दिन तक है, मतलब कितने समय तक ये रह सकता है फोर्स में, तो ये आपका सिक्स मंथ आपका हो जाएगा। तो राइट आंसर ऑप्शन बी इसका है आपका। तो थैंक यू दोस्तों। अब इसमें देखिए हमने बहुत सारे पावर्स एंड फंक्शंस के बारे में हमने देखा था, और PRESIDENT का जो ये जो आपका जो टॉपिक है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये थोड़ा सा बड़ा भी है, तो इसको हम लोग अच्छे से एक एक चीज़ को डिस्कस करते चलेंगे, क्योंकि इनसे क्वेश्चन जो है तो आपका काफ़ी पूछा जाता है। तो आपको यहाँ पे एक एक टर्म को और एक एक टॉपिक को जो भी मैंने आपको यहाँ पे बताया हुआ है उसको अच्छे से समझना होगा आपको, कि जुडिशियल पावर में या फिर जो एग्जीक्यूटिव पावर में आपका है या फिर जो फाइनेंशियल पावर है, तो ये सारे जितने भी है तो इसमें से आपके एक एक क्वेश्चन करके पूछे जाते हैं, अच्छे से पूछे जाते हैं। तो उसमें तो आपको हर एक चीज़ को आपको अच्छे से समझना होगा। तो बाकी की जो और पावर रह गए आपके, जैसे वीटो पावर हो गया या फिर जो पार्डनिंग पावर हो गया, इमरजेंसी पावर हो गया, तो ये हम लोग इसको एक सेपरेट टॉपिक में डिस्कस करेंगे, जिससे कि आपको काफ़ी अच्छे से क्लैरिटी आपको हो जाए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।